आज हम बनाने लगी है चट्नी भरेशामी कबाब एक किलो मारे पास कीमा है ये मग भरके हमने पानी का डाला दो प्यास के स्लाइसिस डाले अद्रक लसन कदू कश करके डाला ये आपके अपने फ्लिवर पे है मेरे लिए बस इतना ही काफी होता है दो टेबल स्पून जिवना किलो हमने चने की दाल सोग करके रखी वीथी वो डाली हमने चने की डाल स्पूर करके रख़ा एधे ओगा हीट और लिए शामी कबाब झीजा बनेंगा और रेड हो गई यह हमने थो के इनकी डंडियां हटा के यह हमने डाल दी भर के क्योंकि हमने रेड चिली नहीं डालनी हम इसी सही इसका स्पाइस पूरा करेंगे नमक भर के वन टेबल स्पून बाकि फिर जरूरत होगी तो हम टेस्ट के इसाफ से इसको ठीक करनेंगे सफेद जीरा दो टी स्पून पुश्क धनिया दो टेबल स्पून यह दो टेबल स्पून होगे एक यही वाला चमच हमने भर के काली मिरच पी सीवीग का भी डाला है हम साबत स्पाइसिल डालेंगे जिसमें एक टेबल स्पून काली मिरच यह जाइफल डाला यह बादियान खताई डाला यह दारचीनी की स्टिक्स डाली तेज पता बड़ी लाइची दो तीन डालेंगे इतने से लांगा यह डालके हम फ्ल्ड़ी पकने लिए रकने के लिए रख़देंगे जिए तो फाल्दी गजा देएफ अन्मिर्च हमने नहीं की हमने सिर्फ यह साबत मिरच डाली है चने की दाल हमारी गल्चुकी है इसको इसी तरह खड़ा खड़ा और साबत रहना चाहिए और हमारा गोश्ट का कीमा खुश्च हो चुक है बिल्कुर इसको अब हम ठंडा करेंगे उसके बाद हम इसको चौब करेंगे उसके बाद फिर हम इसको शामियों के लिए संबल करेंगे पानी खुश्क करके तरीके से अब हमने इसको बनाना की इस तरह हम एक अंडा लेंगे उसके चार पीस करेंगे चार पीस कर लें या इस तरह आदा कर लें जिस तरह आपको अच्छा लगे इसको पर से प्याप कर दें नर्गसी कबाब हमारा है इसी तरह हम यह सारी कीमे के फॉयल अंडा फिल करके बना लेंगे फिर उपर अंडा लगा के खुट करके इस तरह इसको आपने अंडा लगा के फ्राइ कर लेंगे अरे मज़िदार से नर्गसी शामी कबाब तिया रहे हैं इनको बनाएं फीडबेक जरूर दीजिएगा और इंजॉय करें थैंक यू शुक्रिया